दोसकार बोल्ट स्काई में आपका स्वागत है अक्सर अचानक ही बैठे बैठे हिचकी आने लगती है दरसल डाइजेस्टिव डिसॉर्डर के कारण हिचकी आती है आम तोर पर जब आप खाते और कुछ पीते हैं तभी हिचकी जादा आती है कई बार ये एक मिनट में बंध हो जाती है तो किसी किसी को घंटों तक ये समस्या परिशान करती है कई कारणों से हिचकी आ सकती है जैसे जल्देल्दी खाना, जादा खाना खाना, अधिक मसालेदार खाना, गले में कुछ अटक जाना, एसिड रिफ्लेक्स आ दी तो चलिए आपको बताते हैं हिचकी रोकने के लिए कुछ घरे लूप आए अगर आपको हिचकी आए तो शहत खाए एक बड़ा चमश शहत खाने से हिचकी आना रुख सकता है शहत को मूँ में डाल कर तुरंत निगलने से हिचकी की समस्या बंध हो जाती है ऐसा शेहत की गर्महट के कारण हो सकता है दही में नमक मिलाकर खाने से भी हिच्की आना रुख सकती है दही को धीरे-धीरे खाएं इससे काफी हद तक हिच्की आना रुख सकता है अगर आपको लगतार हिचकी आ रही है तो एक गिलास ठंडा पानी धीरे धीरे पी ले इससे हिचकी काफी हद तक बंध हो सकती है तो कुछ सेकंड के लिए अपनी सासों को रोक कर रखें यह नुसको दादी नानी के जमाने से लोग आजमाते चले आ रहे हैं और काफी हद तक इससे हिचकी रोकने में मदद भी मिलती है कई बार ध्यान भटकने से भी हिचकी बंध हो जाती है ऐसे में आप कुछ जरूरी कामों में व्यस्त हो जाएं या फिर कुछ चोकाने वाले काम करें ताकि हिचकी आने रुख जाए तो यह हिच की रोकने के कुछ आसान घरे लूप आए फिलाल इस वीडियो में इतना ही ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए बोल्ड स्काई को सब्सक्राइब करना ना भूले